Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे फ्रेश methi ke parathe. ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। पराठे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है दो कप आटा, गेहूं का आटा। अब मैंने मेथी को अच्छे से वॉश कर लिया था और इसको पतला पतला काट लिया था। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी मेथी। मेथी आप कम ज़्यादा कितना भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप मेथी ऐड की है कटी हुई। अब मैंने इसमें ऐड किया है नमक, वो अपने आप टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए। आधा चम्मच जीरा, आधी चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च आधी चम्मच, थोड़ी सी हल्दी वन बाय फोर टी स्पून। इनको अच्छे से मिक्स करना है हमें आपस में आटे में। सब कुछ मिक्स हो चुका है। अब मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके आटा गूंदना है। तो आटा आपको बहुत सॉफ्ट भी नहीं गूंदना है, बहुत टाइट भी नहीं गूंदना है, मीडियम गूंदना है, जैसे हम रोटी का बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं ग्रीन चिलीज़ ऐड करना भूल गई थी, तो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं ग्रीन चिलीज़। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा अदरक भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेथी गर्म होती तब मैंने अदरक और अजवाइन इसमें ऐड नहीं किया है। तो अब मैंने यहाँ पे इसका आटा गूंद लिया अच्छे से, ये देखिए। तो हमारा आटा बनकर रेडी है। अब हम इसके पराठे बनाएंगे। तो पराठे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ की डो बॉल ली है, उसको हमें सूखे आटे पे रोल करना है। ये देखिए इस तरह। इसके बाद हम जैसे रोटी बेलते हैं वैसे इसको पतला से पतला बेलना है। ये टूटता नहीं है, तो आप लोग जितना पतला हो सके उतना इसको बेलिए। बीच बीच में सूखे आटे पे रोल करते रहिए। ये देखिए, इसको हमें मीडियम फ्लेम पे दोनों साइड से सेक लेना है। तो एक साइड से सेक चुका था, तो अब मैं उस साइड में घी या ऑयल मल लूँगी। यहाँ पे मैंने ऑयल का यूज़ किया है। तो अब मैं इसको फ्लिप कर लूँगी और दूसरे साइड से भी हमें इसमें ऑयल लगाना है। अब हमें इसको तब तक पकाना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए इसमें। ये देखिए, फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ये एकदम फ्री है और मैं नई नई रेसिपीज़ के साथ आते रहती हूँ। और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो आप लोग देख सकते हैं मेरा paratha दोनों साइड से सिक चुका है, ये देखिए। और आप इसको दही के साथ खाइए, अचार के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है और इसको बनाना बहुत ही ईजी है। तो अब मैं इसको निकाल लूँगी। ये देखिए, आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। paratha बनकर रेडी है। अब हम बनाएंगे मेथी की रोटी। तो रोटी के लिए मैंने पहले इसको पतला पतला बेल कर हॉट तवे में रख लिया था। इसको हमें दोनों साइड से अच्छी से सेकना है मीडियम फ्लेम पे। और अभी हम इसमें ऑयल नहीं लगाएंगे। अब हम इसको डायरेक्ट सेक लेंगे जैसे हम रोटी को सेकते हैं। अब हम इसे चारों ओर से घुमा घुमा कर सेकेंगे। ये देखिए साइड से भी ऐसे करके। तो रोटी बनकर रेडी है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। आप इसमें घी या बटर लगा सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में। तो मैंने इसमें घी को स्प्रेड कर लिया, आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको रेसिपी? Thanks for watching. फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.